दोस्तों, हम सभी को रेस्टोरेंट वाला shahi paneer तो बहुत ही पसंद आता है, लेकिन जब हम घर में बनाते हैं तो हमारा वो स्वाद नहीं आ पाता जो रेस्टोरेंट में आता है। थोड़ा सा हमारा टेस्ट उससे अलग ही आता है। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ exactly same restaurant shahi paneer की रेसिपी। तो कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ एक कड़छी रिफाइंड ऑयल, इसी के साथ डालूंगी दो से तीन क्यूब बटर, क्योंकि ये shahi paneer है तो इसमें बटर ज़रूर जाएगा। बटर को हम अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। बटर अच्छे से मेल्ट हो चुका है तो यहाँ पे मैं डालूंगी खड़े मसाले, दो तेज पत्ता, एक इंच का टुकड़ा दालचीनी का और तीन से चार छोटी इलायची। ध्यान रहे दोस्तों, खड़ा मसाला आपने ज़्यादा नहीं डालना है। अगर आपने यहाँ पे खड़ा मसाला ज़्यादा डाल दिया तो सब्जी का टेस्ट वो रेस्टोरेंट वाला नहीं आएगा। इसको हम थोड़ा सा गोल्डन होने तक भूनेंगे। मसाले में हल्का सा गोल्डन कलर आ चुका है तो अब मैं इसमें डालूंगी अदरक, लहसुन और हरी मिर्च। छः से सात कलियां मैंने लहसुन की ली हैं, एक इंच का टुकड़ा अदरक का और दो से तीन हरी मिर्चें। इसे भी हम हल्का गोल्डन होने तक रोस्ट करेंगे। फ्लेम मैंने रखी है मीडियम हाई। लहसुन अदरक हल्की गोल्डन हो चुकी है। इस टाइम पे मैंने यहाँ पे डाल दिया दो चम्मच काजू के टुकड़े। आप साबुत काजू भी ले सकते हैं, अगर आप होल काजू ले रहे हैं तो दस से बारह काजू यहाँ पे ऐड करें। इसे भी हम हल्का गोल्डन होने तक रोस्ट करेंगे। सभी चीज़ों को हमें हल्का हल्का गोल्डन होने तक ही रोस्ट करना है, बहुत ज़्यादा डार्क गोल्डन नहीं चाहिए और बिल्कुल कच्चा भी इन्हें नहीं रखना है। अब यहाँ पे काजू भी हल्के गोल्डन हो गए हैं तो इस टाइम पे मैंने इसमें डाल दिया दो कटे हुए प्याज। मैंने बिल्कुल बड़े साइज़ के दो प्याज लिए थे और इसे इस तरीके से पतले लंबे स्लाइसेस में काटा है। फ्लेम मैंने रखी है हाई, हाई फ्लेम पे इसे हम हल्का गोल्डन होने तक पकाएंगे। प्याज अब ट्रांसलूसेंट हो चुका है, आप देख सकते हैं इसमें हल्का सा सुनहरा कलर आ रहा है। तो इस टाइम पे मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक कटा हुआ टमाटर, और टमाटर भी मैंने बिल्कुल बड़े साइज़ का लिया है। अगर आप छोटे टमाटर ले रहे हैं तो दो टमाटर यहाँ पे ऐड करें। अब यहाँ पे मैंने डाला नमक ताकि टमाटर जल्दी ही सॉफ्ट और मैशी हो सके, और इसे हम हाई फ्लेम पे ही पकाएंगे ताकि इनका कच्चापन भी निकल जाए और टमाटर अच्छे से सॉफ्ट और मैशी भी हो जाए। ये देखिए, पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हैं टमाटर अच्छे से मैशी हो गया है। तो इसमें मैंने डाला एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर। मसाले डालते टाइम दोस्तों आपके गैस की फ्लेम बिल्कुल लो होनी चाहिए, नहीं तो मसाले जल जाएंगे। एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, दो छोटा चम्मच kitchen king masala. इन सबको हम अच्छे से मिला लेंगे। और जैसा कि मैंने बताया, मैंने यहाँ पे गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखा है। मसाले को हमें ज़्यादा देर नहीं पकाना है, सिर्फ तीस से चालीस सेकेंड हम इसे कुक करेंगे। तीस चालीस सेकेंड हो गया है, फ्लेम को मैंने कर दिया है ऑफ। चलिए अब हम मसाले को कर लेते हैं ग्राइंड। तो मैं यहाँ पे इसे डाल रही हूँ ग्राइंडर जार में और मिक्सर को ऑन ऑफ करते हुए हमें इसकी पेस्ट बनानी है। अगर आपको लगे कि मसाला अच्छे से नहीं पिस रहा है तो आप इसमें दो तीन चम्मच पानी भी डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने मसाले को ग्राइंड कर लिया है। वापस से मैंने सेम कढ़ाई ली, इसमें आधा कड़छी रिफाइंड ऑयल डाला, क्योंकि हमने पहले तेल अच्छी क्वांटिटी में डाला है तो अब हम ज़्यादा तेल यूज़ नहीं करेंगे। साथ ही डालूंगी एक क्यूब बटर और बटर को वापस से हम अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। बटर अच्छे से मेल्ट हो गया है, फ्लेम मैंने की है लो और यहाँ पे डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। जैसे ही हमने डालना है कश्मीरी लाल मिर्च, तुरंत हम डाल देंगे हमारी रेडी की हुई पेस्ट। आप देख सकते हैं यहाँ पे पेस्ट बिल्कुल फाइन है, ऐसे ही बिल्कुल फाइन आपको इसकी पेस्ट बनानी है। अब मसाले को हम भूनेंगे लो फ्लेम पे जब तक कि ये ऑयल अच्छे से रिलीज़ नहीं कर देता। बस इस तरीके से हमें इसे चलाते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पे भूनना है ताकि मसाले का कलर भी चेंज हो जाए और ये अपना ऑयल भी रिलीज़ कर दे। ये देखिए दोस्तों, आठ से दस मिनट तक मैंने मसाले को भूना है। अब मसाले ने ऑयल रिलीज़ कर दिया है। आप देख सकते हैं साइड में से ऑयल नज़र आ रहा है और बीच में भी आपको ऑयल नज़र आ रहा होगा और इसका कलर भी अब चेंज होकर रेडिश हो गया है, यानी कि हमारा मसाला बिल्कुल प्रॉपर तरीके से भुन चुका है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी। पानी ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें, चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पे थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ, तकरीबन एक बड़ी कड़छी। उसी ग्राइंडर जार में मैंने पानी डाला है जिसमें मैंने मसाले को पीसा था। और अब यहाँ पे डाल रही हूँ ये पनीर के क्यूब्स। मैंने यहाँ पे ढाई सौ ग्राम पनीर लिया है। अब हम इसे कड़छी से नहीं मिलाएंगे, मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी स्पैचुला। इस तरीके से स्पैचुला से इसे अच्छे से चला लेंगे। कड़छी से चलाने से पनीर टूट जाएगा। साथ ही यहाँ पे डालूंगी दो बड़ा चम्मच फ्रेश क्रीम। अगर आपके पास फ्रेश क्रीम ना हो तो आप घर के दूध की मलाई लें, उसे थोड़ा सा बीट कर लें और वो फेटी हुई मलाई यहाँ पे आप ऐड करें। दो से तीन चम्मच आपने यहाँ पे फ्रेश क्रीम ऐड करनी है। ये देखिए कितना अच्छा कलर आ रहा है shahi paneer का।
क्रीम को मैंने अच्छे से पनीर में मिक्स कर दिया है। कस्तूरी मेथी को मैंने तवे पे हल्का ड्राई रोस्ट कर लिया था। एक चम्मच मैं यहाँ पे कस्तूरी मेथी क्रश करके ऐड कर रही हूँ। इसे भी अच्छे से मिला लूँगी और सब्जी को कवर करके रख दूँगी लो फ्लेम पे, ताकि ये अपना ऑयल रिलीज़ कर दे। पाँच मिनट तक मैंने सब्जी को कवर करके रखा था। आप देख सकते हैं इसने सारा का सारा ऑयल रिलीज़ कर दिया है। और दोस्तों इतनी अच्छी खुशबू आ रही है ना कि बस मन कर रहा है अभी इसे खा लूँ। तो आपको रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। इसी तरीके से आप भी अपने घर पे shahi paneer बनाएं और आपके घर पे आपके फैमिली मेम्बर्स को ये पनीर कैसा लगा अपने फीडबैक मेरे साथ शेयर करना ना भूलें। रेसिपी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें।